तो जय श्री राम मेरे सभी हिंदू भाइयों को आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल the राष्ट्रवादी में। और दोस्तों आज की वीडियो होने जा रही है इस राष्ट्रवादी मुस्लिम बहन के लिए जिसका नाम है Nighat Abbas. तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ, अगर हमारे चैनल पहली बार आए हैं, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि हम आप तक ऐसी वीडियोज़ लाते रहते हैं।
अंसार भाई प्लीज मुझे बोल देने दीजिए। अब भगवान श्री राम के बारे में क्योंकि यहाँ पर बात हुई तो मैं बता दूं कि भगवान श्री राम ने प्रमाण किस प्रकार दिया। हम सब जानते हैं कि शबरी एक दलित महिला, उनके हाथों से उनका झूठा बेर उन्होंने खाया था और खाने से पहले उन्होंने ये नहीं पूछा था कि कहीं वो अपने मासिक धर्म से तो नहीं गुजर रही। ये था प्रमाण हिंदुओं का। अब आ जाते हैं मुसलमानों पर। यहाँ पर इस्लाम गलत नहीं है। इस्लाम गलत इसलिए नहीं है क्योंकि हजरत आयशा और हजरत खदीजा एक बड़ी बिजनेस वुमेन थी जिन्होंने इस्लाम को कामिल करा है। गलत कुरान नहीं है, गलत है तो इन जैसे मौलाना जिन्होंने तमाम इस्लाम को और मुसलमानों को बदनाम किया। अवनीश जी, एक आखिरी बात मैं बोलना चाहूंगी कि बुरखा जो उतारा मैंने तो मौलाना साहब ने कहा कुछ तो हया करो, मैंने भी कह दिया हया तो आंखों में होती है, जरा पर्दा अपनी आंखों में कर लो मियां।
मैं जवाब देना चाहता हूं, मैं मैं जवाब देना चाहता हूं। हिजाब और बुर्के में एक फर्क है। हिजाब और बुर्के का फर्क समझ लीजिए। हिजाब का मतलब है सिर्फ यहां से इतने हिस्से को ढक लेना, बुर्के का मतलब है पूरे जिस्म को ढकना।
वाजिब है या नहीं है?
ये फर्क है। और शरीयत में पर्दा जो है पूरे जिस्म का है।
वाजिब है या नहीं है? चेहरे पर वाजिब है या नहीं है?
सुन लीजिए, सुन लीजिए, आप बीच में प्लीज प्लीज, आपको पता चेहरे पर वाजिब है, चेहरे पर वाजिब है।
चेहरे पर वाजिब है या नहीं? एक सवाल का जवाब महिलाओं पूछ रही हूँ, आपसे सीखना चाहती हूँ। वाजिब है? दिखाइए वर्स, दिखाइए वर्स, इस्लामिक स्कॉलर है, दिखाइए जनता को कहाँ लिखा है अल्लाह ने कुरान में कि वाजिब है, दिखाइए।
सिर्फ तवाफ करते हुए, सिर्फ तवाफ करते हुए, अरे सुन लीजिए ना, क्यों चिल्ला रही हो आप?
जनता सबूत मांग रही है, दिखाइए।
बेपर्दा है जो आप कर रही हो, बेपर्दा होकर खड़ी हो आप, तो क्या बकवास कर रही हो?
नहीं, मैं तो नहीं कर रही, मैं नहीं कर रही, मेरी मर्जी, मेरी मर्जी।
ये गलत है, इस्लाम है, ये गलत है, ये इस्लाम है, गलत है।
आप कौन होते हैं मुझे पर्दा कराने?
मैं आपसे कह रहा हूं आप हिंदू विरोधी हैं।
वकार साहब, मेरा
देखिए अर्पिता जी,
आप हिंदू महिलाओं
सवाल आपसे
मुझे तो बड़ा आश्चर्य
को लाके बिठाइए तो चार छह को यहाँ चैनल के ऊपर
नहीं था। वकार साहब, आपसे सवाल नहीं था, अपनी बारी में बोलिएगा आप। नहीं, माफी के साथ संबित पात्रा से मेरा सवाल है, संबित पात्रा से मेरा सवाल है, आपका नाम संबित पात्रा नहीं है।
चार छह महिलाओं को बिठाइए तो लाकर यहाँ चैनल पर उन हिंदू बहनों को जिनको तलाक भी नहीं दिया गया, उनको छोड़ दिया गया, खर्चा भी नहीं देते हैं, घर भी नहीं देते हैं, इज्जत भी नहीं देते हैं,
शांत रहिए वकार साहब। संबित, आप आंसर कीजिए। अरे वकार साहब, एक तो आपको सवाल का जवाब नहीं देना है, दूसरे
ये शांत हो
सुकून भी नहीं देते हैं, उनको
से आप किसी को बोलने
जाए पहले,
लाके एक बार बिठाइए तो चैनल लाके बिठाइए अपने जरा चैनल लाकर।
नहीं देना चाह रहे। क्या सड़क पर डिबेट हो रही है? आप सिखा रहे थे ना मुझे डिबेट, पहले आप सीखिए सर।
आप उन हिंदू बहनों से नफरत क्यों कर रही हैं आप?
चाहता हूं ये शांत हो जाए तब बोलूंगा, ये मैं चिल्लाना नहीं चाहता हूं बीच।
आप उन हिंदू बहनों की नफरत क्यों कर रही हैं आप उनसे?
आप अपनी मोहब्बत तो इस्लाम के लिए दिखा लीजिए, मुसलमान के लिए दिखा लीजिए, अपनी मुसलमान बहनों के लिए दिखा लीजिए।
आप उनको इंसाफ नहीं दिलाना चाहती हैं? एक बार लड़ाई लड़िए आप उनकी, हम भी आपके साथ हैं, आइए।
अर्पिता कर रही हैं, आप तो अपनी मोहब्बत दिखाइए। देखिए, हमारे देश में ना कुछ गैंग्स पनपती हैं, जैसे अवार्ड वापसी गैंग है, सिलेक्टिव सेक्युलर गैंग है, एक ही नई गैंग पनपी है जिसका नाम है फसादी गैंग, जो सिर्फ और सिर्फ फसाद मचाने का काम करते हैं। और इनके सरमोर का नाम सुनिए, सबसे पहले तो ओवैसी साहब, उसके बाद महबूबा मुफ्ती, मायावती, अखिलेश जी, राहुल गांधी जी, और अब हमारे महमूद प्राचा भाई भी वही काम कर रहे हैं। अरे भैया, जब देश को आगे बढ़ाने की बात होती है तब ये परचम विरोध का लेकर आ जाते हैं, महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात होती है तब ये परचम विरोध का लेकर आ जाते हैं, जब आतंकवाद को खत्म करने की बात होती है तभी परचम विरोध का लेकर आ जाते हैं। इनसे कोई पूछे आतंकवाद से इतनी बेपनाह मोहब्बत ये क्यों करते हैं? और अगर करते हैं तो ये भगवान का नाम क्यों बदनाम करते हैं? अपना चले जाए आतंकवादियों के साथ।
जी जी जी
जी जी मैं आ रही हूँ।
नहीं होनी चाहिए भाई।
पहले तो तलाक के बिद्दत, तो सतीश प्रकाश जी को बता दे, बिद्दत का मतलब होता है इनोवेशन।
जी
जब इनोवेशन लफ्ज, एक मिनट एक मिनट, इनोवेशन लफ्ज जुड़ जाता है, वो अपने आप ही कुरान से परे हो जाता है।
नया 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 जी।
दूसरी बात, ये बड़ा हिंदू मुसलमान को कल से कंपेयर किए जा रहे हैं। भैया हम तो कह रहे हैं करो, हिंदुओं में दूसरी शादी कर दे तो मर्द को जेल भेज देते हैं। बोलो दूसरी शादी मौलाना नहीं कर सकते, जेल भेज देंगे। हम कहेंगे यूनिफॉर्म सिविल कोड लाइए। जो मेरे साथ खड़े हुए खान साहब और तमाम ऐसे जो मैं कहूंगी झूठे काजी, सच्चे काजी ऐसे नहीं करेंगे, जो झूठे काजी होते हैं इन्होंने महिलाओं को दबा रखा है। आज मेंटेनेंस की बात करते हैं,
जी जी
इनको अल्फाज बात करने, बात यह है कि हलाला नाम कुरान में है ही नहीं।
इन्होंने मैं एक सेकंड भाईजान, अल्फाज छोड़ो, यहाँ महिलाओं का रेप हो रहा है हलाला के नाम पे, तुम्हें अल्फाज की पड़ी हुई है, जिंदगियों की जिंदगी खराब करी जा रही है, महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है, तुम्हें आपको आवाज की पड़ी हुई है और सवाल की आप देखिए डर इनका,
उनको हलाल हलाल वो गलत है, वो गलत था, है और हमेशा गलत रहेगा। क़यामत तक इस्लाम ने गलत बताया, इस्लाम ने उसको कहीं जायज़ नहीं बताया। ऐसे लोगों ने जो अपने को अमीर जी बात यह है कि हलाला जो लड़की जा जो लड़की
आपने गलत बोला, अपने शब्द को वापस लीजिए।
आप
हलाला के लिए जा रही है उसकी उसकी गलती है। हलाला शब्द कोई चीज,
उसकी गलती है, आप कैसी बातें कर रहे हैं,
उसमें भी लड़की की गलती है।
अरे बात तो सुना, अरे रेप।
ससुर पकड़ के रेप कर देता है, कहते उसकी गलती है। नहीं तो
मंत्री, इनके
हैरत हो रही है मुझे इस बात पर।
आपको शर्म नहीं आ रही?
क्या अब
आप
मंत्री, इनके
आप उसको जायज ठहरा रहे हैं?
एजाज खान का समर्थन कर रहे हैं, एक बार जाकर वीडियो सुनिए किस तरह की उन्होंने गंगा के बारे में शब्द यूज करे।
आप उसको, वाह कमाल है,
क्या वो इस्लाम आपको बोलता है कि इस तरह की आप शब्द इस्तेमाल करिए? क्या आपको शर्म नहीं आ रही उस उस बंदे का सपोर्ट करते हुए किस प्रकार के शब्द उन्होंने टिप्पणी करी है गंगा के बारे में? और ये जो तमाम लोग जैसे तहसीन जी डर रहे हैं, इन्हें तब डर नहीं लगा जब छियासठ में साधु संतों को रातों रात मार दिया गया, इन्हें तब भी डर नहीं लगा जब कश्मीर वैली में कश्मीरी पंडित को निकाल दिया गया, इन्हें तब भी डर नहीं लगा कि जब इमरजेंसी हुई और लोगों को उठाकर जेल में डाल दिया गया, और इन्हें आज भी डर नहीं लग रहा जब एजाज खान जैसा घिनौना आदमी, माफ कीजिएगा नेशनल टेलीविजन पर बोल रहा हूं पर इस बात का पूरा समर्थन करती हूं, जो ऐसा आदमी जो जहर फैलाने का काम कर रहा है और आप आके समर्थन कर रहे हैं, आपकी जुबान नहीं लड़खड़ा रही ये बोलते हुए। आप बोलिए ना एक बार कि जो एजाज खान ने बोला वो गलत है, वो इस्लाम के खिलाफ है।
एक सेकंड रशीदी साहब जवाब।
आप जैसे ठेकेदार हैं जिन्होंने मुसलमानों को बदनाम कर रखा है, आप वो हैं जो टोपी पहनकर बैठे तो हैं पर यहां पर इस्लाम में जो गलत है वो बोलने की आप
आपको जायज ठहरा रहे हैं उसको।
ठीक है, रशीदी साहब का जवाब सुन लीजिए।
हिम्मत नहीं रखते।
रशीदी साहब जवाब,
मैं इनका जवाब देने का मैं इनका
नहीं, अलीगढ़ में अभी एक व्यक्ति को रामायण,
एक सेकंड जवाब।
मैं इनका जवाब देना मुनासिब नहीं समझता।
अलीगढ़ में एक व्यक्ति को रामायण पढ़ने था, आमिर खान बहुत खुश था वो।
भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह बोलने के बोलने वालों के साथ ये समर्थन करते हैं, इनके साथ ये खड़े होते हैं, इनके साथ रैलियों में जाते हैं।
अरे चुनाव में वहां गई थी, हार गए तीन लाख वोटों से, उसके बावजूद शर्म नहीं आ रही।
देखिए, और उसके बाद ये कहते हैं एंटी नेशनल ना बुलाया जाए।
ये बेसिकली बेसिकली
माफ कीजिएगा, जो मेरे देश के टुकड़े होने की बात करता है और दुआ करता है ना, उसको मैं एंटी नेशनल बुलाऊंगी। तो अगर शबाना आजमी खड़ी है तो एंटी नेशनल है।
ठीक है, रशीदी साहब को बोलने दीजिए ना। एक सेकंड,
देखिए भाई बहन कैसे चिल्ला रहे हैं साथ में मिलके।
हाँ है, हम तो भाई
अरे ठीक है, लेकिन आपको
है
बहन।
पैसे कहां हो रहे हैं
क्यों आप बहन
भाई बहन है तो उसमें क्या हुआ?
ये तो चिल्लाने के लिए?
नहीं मानते? आप बहन नहीं मानते?
आपको पैसे कहां से मिल रहे हैं?
आप किस नजरों से देखते हैं हमें?
बंद हो गए, बंद हो गए ना पैसे, विदेशी पैसे बंद हो गए ना,
आप बताइए, तमाम महिलाओं को किस नजरों से देखते हैं? अगर ये बहन की नजरों से देख रहे हैं तो आप किस नजरों से देखते हैं? जरा चश्मा उतारिए, अपना दोगला चश्मा उतारिए
बंद हो गए ना पैसे।
बहुत जल्दी प्रमोशन होगा
इसीलिए
और बहन को बहन की
आपका,
मोदी का विरोध है ना इस सरकार का, इसलिए इस
नजर से देखिए। शर्म
बहुत जल्दी प्रमोशन
सरकार
आनी चाहिए आपको इस
होगा आपका,
में रहते हुए डर लगता है ना आपको।
बात पर, माफी मांगनी चाहिए आपको। आप
बहुत जल्दी
अब
अपने आप को इस्लाम
प्रमोशन होगा
देखो असली बात
के
आपका।
आ गई, जावेद अख्तर।
स्कॉलर हैं जब आपका मुखौटा उतरता है ना तब इस तरह
के मुंह से भी आ गई और रशीदी के मुंह से भी आ गई।
ठीक है, रशीदी साहब को बोल।
कपकपाते हैं आप। पर मेरा एक सवाल है, ये जितने लोग हैं मुखालफत करने वाले, ये कहाँ थे जिन्हें पाकिस्तानी मुसलमानों की आज चिंता हो रही है? जब नाइनटीन नाइंटी टू में जैन मंदिर चौक को तोड़कर वहां पर बाबरी मस्जिद चौक का नाम दिया गया था, पाकिस्तानी मुसलमान ने करा था। ये लोग कहाँ थे जब चार सौ अट्ठाईस मंदिर वहां पर तोड़ दिए गए और आज भी जो बीस मंदिर बचे वहां पर पाकिस्तानी उसका कोई ख्याल नहीं रखते। ये कहाँ थे जब एक हजार पुराना मंदिर वरुणा देव टेम्पल को तोड़कर वहां पर शौचालय बना दिया गया?
जी जी
ये लोग चुप थे ना, तो आज ये लोग जवाब दे जो मुखालफत पाकिस्तानी मुसलमानों की कर रहे हैं।
ठीक है, ठीक ठीक। एक सेकंड Nighat Abbas,
ये कोई
देखिए असल में क्या है ना,
निगत अब्बास
तरीका थोड़ी है।
यहाँ पर अंसार भाई एक मिनट,
जवाब, निगत अब्बास जवाब।
देखिए,
सब जानते हैं कि यहाँ पर काल्पनिक अध्याय रचा जा रहा है और इस काल्पनिक अध्याय के पीछे बहुत बड़ा षड्यंत्र है और षड्यंत्र सिर्फ ये है कि हिंदुस्तान को हिंदू मुसलमान में बांटकर भाईचारा खत्म करो, अमन खत्म करो, और ये विपक्ष कर रहा है, मैं डंके की चोट पर कहती हूँ। अरे भाई क्या बात कर रहे हो, माइनॉरिटी
नहीं विपक्ष नहीं कर रहा,
नहीं नहीं, विपक्ष का मतलब कैसे आ गया निगत?
का हिंदुस्तान में, अरे अंसार भाई हिम्मत रखो मेरी बात सुनने की।
नहीं, निगत कैसे, विपक्ष कैसे आ गया इसमें?
माइनॉरिटी,
अपनी बात रख रही है वो, आपने
नहीं
अभी मेरी बात सुन
रखी ना
नहीं, ये क्या मतलब हुआ?
लीजिए ना अंसार भाई, आप विपक्ष
मतलब अपना हक
जनाब, आपने अपनी
से हो,
मांगने के लिए कोई,
तकरीर रखी, वो भी रखेंगे अपनी तकरीर।
अरे क्या बात है, इतना डरिए मत, मेरी बात होने दीजिए।
अमीश जी जिसको चोट लगती है वही बाहर निकलता है, जिसको चोट लगती है वही बाहर निकलता है।
माइनॉरिटी को हिंदुस्तान में अलग मंत्रालय दिया गया, अलग राइट्स दिए गए।
हम तो कह रहे हैं मोदी जी सर्वदलीय बैठक बुलाए ना, मोदी जी सर्वदलीय बैठक बुलाए, समझा दे लोगों को, खत्म हो जाएगा।
माइनॉरिटी को हिंदुस्तान में अलग मंत्रालय दिया गया और अलग राइट्स दिए। ये आपके सो आपके यहाँ से सो कॉल्ड बैठे हुए ब्रिगेडियर पाकिस्तान के, इनके बारे में मैं कुछ बोलना चाहती हूँ। कुछ नहीं, सिर्फ दो दो चंद लाइनें हैं, ये समझ जाएंगे कि कोहनी पर टिके हुए लोग, टुकड़ों पर बिके हुए लोग करते हैं ये बरगद की बातें, छोटे से गमले में उगे हुए लोग। पाकिस्तान का वो हश्र है। अब जनाब बात कर लेते हैं, जब आपने बात करी कि हिंदुस्तान में मुसलमान को नमाज पढ़ने से भी लोग कतराते हैं और यहाँ पर काट दिया जाता है। अरे मेरे भाई जरा हिंदुस्तान में आके देखो, हम उस देश उस मुल्क से आते हैं जहां का राष्ट्रपति प्रेसिडेंट मुसलमान होता है। तुम अपना एक नेता एक मंत्री जो हिंदू हो बता दो, आपकी तरह बे, बेटियां नहीं बेचते हम आप लोगों की तरह। आपने तीन बातें करी थी कि पाकिस्तान जो है वो न्यूक्लियर देश है। मैं बताती हूँ न्यूक्लियर आपको किसमें हासिल है, टेररिज्म में हासिल है। फिर आपने एक बात बोली थी कि इकोनॉमी की बात है, इकोनॉमी पे हम काम कर रहे हैं। मेरे भाई अपने हैंडसम प्रधानमंत्री से पूछो, भैंसे बेचकर आपकी इकोनॉमी बढ़ा लेते हैं। उसके बाद आपने एक बहुत ही अच्छी और बात करी कि आप इस्लामिक मुल्क हैं, इस्लाम को बदनाम करने में मत आइए। इस्लामिक मुल्क उसे नहीं कहते जो मुंह पर काला कपड़ा बांधकर अल्लाह अकबर कहकर लोगों के गले को ज़िबा कर देता है और उस पर वाह वाह आप लोग तालियां बजाते हैं। ऐसा आतंकवादी मुल्क है आपका। आप ही लोग भूल गए, आप तो ब्रिगेडियर हैं, आपको तो खुद, आप तो डिफेंस सेक्टर से हैं, तो बताइए ना, जब पेशावर में आर्मी स्कूल में एक सौ इकतालीस से अधिक लोग तालिबानियों ने मार दिए थे, आप ही के आतंकवादियों ने मार दिए थे, उसके बाद आपने क्या करा? आपकी तो रूह तब भी नहीं कांपी जब आपके खुद के कौम के बच्चे, आपके खुद के घर के बच्चे वहां पर शहीद हो गए और आप लोगों की आंखों से एक आंसू का कतरा नहीं बहा। तो अगर हिंदुस्तानी मुसलमान की बात करते हैं तो हम इस्लाम को समझते हैं, हम आपकी तरह अल्लाह अकबर कहकर गले नहीं काटते।
हम निर्दोष को नहीं मानते, हम अल्लाह को मानते हैं। हम आप लोगों की आर्मी की तरह, हमारी आर्मी आप लोगों की आर्मी की तरह आतंकवादियों के तलवे नहीं चाटती। हम उस देश से आते हैं जहां पर हिंदू और मुसलमान एक है। बड़े गर्व के साथ कहती हूँ कि हिंदुस्तान की सरजमीन पर जब हम सजदा करते हैं ना, तो हमारे हिंदू भाई हमारे साथ खड़े होते हैं। आप लोग बलोचियों के साथ बलात्कार करते हैं, आप लोग सिख बच्चियों के साथ बलात्कार करते हैं, आप लोग हिंदू बेटियों के साथ बलात्कार करते हैं और चीन अपने घटिया आका के जूते चाटते हैं और उनके पास अपने घर की बेटियों को बेचते हैं। ये है आप लोगों की नस्ल और ये है आप लोगों की सच्चाई।
यार आपने पूरी वीडियो देखी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ अगली वीडियो में। आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अगली वीडियो मिल जाए। आप अपना ख्याल रखना, मिलता हूँ अगली वीडियो में। जय श्री राम।